Let's improve English. तेरी और तेरी पत्नी की बन रही है या नहीं, इसे English में कैसे कह सकते हैं? इसी तरह के कुछ confusing but useful Hindi sentences का English ट्रांसलेशन करना मैं आपको सिखाऊंगा। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आपको कुछ वर्ड्स, फ्रेजेस, वोकेबलरी आपकी इंप्रूव होने वाली है। आपको कुछ वर्ड्स, फ्रेजेस सीखने का मौका मिलेगा। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आप डेफिनेटली अपनी English को इम्प्रूव करेंगे। फ्रेंड्स, हम कहते हैं get along, to have a friendly relationship with someone. Get along का मतलब होता है किसी के साथ आपकी बनती है, मतलब कि आप उसके साथ गेट अलोंग करते हो। अब सेंटेंस देखिए, are you and your wife getting along और not? Are you and your wife getting along और not? So get along means to have a friendly relationship with someone. So are you and your wife getting along or not? Get along का एक और मतलब होता है, इस सेंटेंस को देखिए, तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है? जब हम पूछते हैं ना बच्चों से पढ़ाई कैसी चल रही है, तो हम गेट अलोंग का यूज करते हैं। यहाँ पर इसका मीनिंग है to manage to continue doing something और make progress in a situation. किसी सिचुएशन में प्रोग्रेस करते जाना, आगे बढ़ना, यानी जब हम कहते हैं तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है, तो ये बात फिट बैठती है। हम कह सकते हैं how are you getting along in your studies, how are you getting along in your studies. अब पल्ले पड़ रहा है ये मुझे। जब आप कोई चीज़ सीखने की कोशिश कर रहे हो, कुछ समझने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन काफ़ी देर से समझ नहीं आ रहा है, लेकिन अब समझ में आने लगा है, अब पल्ले पड़ रही है कोई चीज़, English में कैसे कह सकते हैं? हम कहते हैं get the hang of something. ये एक ईडियम है। If you get the hang of something, you begin to understand और realise how to do something. यानी कुछ चीज़ को करने का तरीका आप धीरे-धीरे सीख रहे हो, आप समझ रहे हो, that means you are getting the hang of it. अब पल्ले पड़ रहा है ये मुझे। I am getting the hang of it, now I am getting the hang of it, now I am getting the hang of it. यानी अब ये बात मुझे समझ में आ रही है, अब पल्ले पड़ रही है चीज़ मुझे। निशा से बात करवाना ज़रा, जैसे फ़ोन पे जब हम बात कर रहे हैं और कहते हैं ना उससे मेरी बात करवाना, कैसे कह सकते हैं? Put someone through to someone. तो यहाँ पर हम इस फ्रेज का यूज़ कर सकते हैं। If you put someone through to someone, it means you connect his telephone call to that person. यानी कि किसी को फ़ोन देना, जब आप किसी से बात कर रहे हो और आप उस इंसान से कह रहे हो कि मेरी बात उससे करा दो, that means put someone through to someone का आप यूज़ कर सकते हैं। पहले तो एक इजी सा तरीका है इसको कहने का, हम कह सकते हैं put Nisha on the phone, put Nisha on the phone, या फिर हम कहेंगे put me through to Nisha, put me through to Nisha. One का मतलब है, पुट के बाद जो वन है इसका मतलब है कि यहाँ पे कोई भी पर्सन आएगा। सो पुट वन की जगह पे put me through to someone means to Nisha, put me through to Nisha यानी कि मेरी बात निशा से करवा दो। Put Nisha on the phone यानी मेरी बात निशा से करवा दो। Put me through to Nisha, put Nisha on the phone. वो अपना पेट पालने का कोई तरीका निकाल लेगा, कोई ना कोई तरीका तो वो अपना पेट पालने का निकाल ही लेगा। हम क्या यूज करें यहाँ पे?
Make a living. Make a living का मतलब होता है to earn the money one needs to pay for housing, food etcetera, यानी कि रोजी रोटी कमाना, अपना पेट पालने के लिए कमाना means make a living. He will surely find a way to make a living. He will surely find a way to make a living, यानी कि पेट पालने के लिए कोई ना कोई तरीका वो ज़रूर निकाल ही लेगा। यहाँ पर इसकी जगह पर आप ऐसे भी कह सकते हैं, he will surely find a way to put food on the table. To put food on the table. He will surely find a way to put food on the table. या फिर a way to make both ends meet. A way to make both ends meet. या फिर सिंपली हम कह सकते हैं he will surely find a way to feed himself. To feed himself यानी अपने आप को खाना खिलाने के लिए, अपना पेट भरने के लिए कोई ना कोई तरीका वो ज़रूर निकाल लेगा। He will surely find a way to make a living, to put food on the table, to make both ends meet, to feed himself. किसी भी तरीके से आप कह सकते हैं। सिमिलरली एक ही बात को एक्सप्रेस करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में, नॉट ओनली इन English. उसे खुश करने के लिए मुझे जो करना पड़ेगा मैं करूँगा। जब हम ऐसा कुछ कहते हैं ना कि मुझे ऐसा करने के लिए जो कुछ भी करना पड़ जाए, ऐसा करने के लिए जो भी करना पड़े, ये बहुत ही नेचुरल तरीका है बोलने का। I'll do whatever it takes to make him happy. I'll do whatever it takes, whatever it takes, यानी इस चीज़ में जो भी लगेगा, चाहे मुझे जो भी करना पड़े, to make him happy. I'll do whatever it takes to get this job. I'll do whatever it takes to convince him to buy a motorcycle. I wanna do whatever it takes to give you a wonderful life. बुरे से बुरा क्या हो सकता है? कभी-कभी ऐसे कहते हैं ना, क्या हो जाएगा बताओ, बुरे से बुरा हो क्या सकता है? What's the worst that could happen? What's the worst that could happen? The worst यानी एकदम बुरा। What's the worst यानी बुरे से बुरा that could happen. यहाँ पे कुड का यूज पॉसिबिलिटी को बताने के लिए हो रहा है। कुड का यूज जैसा कि आपको पता है कि पास्ट की एबिलिटी को दिखाने के लिए होता है। जैसे I could swim very fast when I was a child, यानी जब मैं एक चाइल्ड था तो मैं बहुत फास्ट स्विम कर सकता था। लेकिन यहाँ पे कुड का यूज पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए हो रहा है कि क्या हो सकता है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि लोग सीख लेते हैं सकता है, सकते हैं, सकती है तो कैन आएगा। फ्रेंड्स, ये सीखने का तरीका सही नहीं है। ऑल्दो बिगिनर्स के लिए बिल्कुल सही है, क्योंकि बिगिनिंग में पता नहीं होता है स्टूडेंट्स को कि कहना क्या है, स्ट्रक्चर को समझ नहीं पाएंगे, लैंग्वेज की कॉम्प्लेक्सिटी को वो समझ नहीं पाएंगे, इसलिए टीचर्स उनको समझाने के लिए सकता है, सकते हैं, सकती है, हो रहा है, रहे है, रही है का यूज़ करके समझाने की कोशिश करते हैं। पर जैसे जैसे आप स्टेज में आगे बढ़ते हो, आप इंटरमीडिएट लेवल पर पहुंचते हो, आपको समझना चाहिए कि ये बातें सिर्फ बिगिनिंग स्टेज पर सही थी।
जब आप चीज़ों को समझना चाहते थे। लेकिन अब आप इंटरमीडिएट स्टेज पर आ गए हो और एडवांस्ड स्टेज पर भी हो सकते हो। अब यहाँ पर वो सकता है, सकते है, सकती है काम नहीं आएगा, बल्कि हमें कॉन्सेप्ट को समझना है। अब यहाँ पर सकता है से हमारा मतलब हम किसी की एबिलिटी, कैपेबिलिटी नहीं दिखा रहे हैं, बल्कि पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं। और पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए हम माइट में या फिर कुड का यूज़ कर सकते हैं। What's the worst that could happen, बुरे से बुरा क्या हो सकता है। What's the worst that could happen, बुरे से बुरा क्या हो सकता है। मैंने ये बात दिल में कई दिनों से दबाए रखी है। दिल में कोई बात दबाए रखना। There is a word harbour, to keep feelings और thoughts, specially negative ones, in your mind for a long time. यानी लंबे समय तक आप अपने दिल में कुछ दबा के रखते हो, बताते नहीं हो किसी को, यानी आप उस चीज़ को हार्बर करते हो। वैसे हार्बर के और भी मतलब हैं। किसी क्रिमिनल को हार्बर करने का मतलब उसको पनाह देना होता है, उसको छुपा के रखना, जो कि सही बात नहीं है। और वैसे हार्बर एक उस जगह को कहते हैं जहां पर शिप्स आकर रुकते हैं, बंदरगाह हिंदी में उसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे? I have harboured this for many days. I have harboured this for many days, यानी मैं जिस भी चीज़ की तरफ इशारा कर रहा हूँ उस चीज़ को मैंने बहुत दिनों से हार्बर करके रखा है, यानी उसको अपने दिल में दबा के रखा है। किसी चीज़ को दिल में दबा के रखना यानी उसे हार्बर करना। तो इस वर्ड के अलग-अलग मीनिंग है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। आशा करता हूं कि आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा है। इसी तरह से अपने English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं नेक्स्ट video lesson में। Till then take care and bye bye.